अरहर दाल का दाम इस साल की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँच गया है। आयात पर बढ़ती निर्भरता ने न सिर्फ उपभोक्ताओं बल्कि सरकार के लिए भी परेशानी खड़ी कर दी है, क्योंकि मांग और आपूर्ति में बैलेंस बनाने का काम सरकार का है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के मुताबिक 1 से 20 मई के बीच देश में अरहर दाल का दाम तेरह हजार चार सौ अट्ठाईस दशमलव चार चार रुपये प्रति क्विंटल रहा, जो पिछले साल की इसी अवधि से चौबीस दशमलव नौ पाँच फीसदी अधिक है। साल 2023 में इसी अवधि के दौरान अरहर दाल की कीमत दस हजार सात सौ सैंतालीस दशमलव तीन तीन रुपये प्रति क्विंटल रही थी। बहरहाल, इस समय अरहर का दाम MSP के मुकाबले ओपन मार्केट में लगभग डबल हो चुका है। केंद्र सरकार ने 2023 से 24 के लिए अरहर की MSP सात हजार रुपये प्रति क्विंटल तय की हुई है। दरअसल केंद्रीय कृषि मंत्रालय की ओर से इस साल 29 फरवरी को जारी किए गए 2023 से 24 के फसल उत्पादन अनुमान के अनुसार तूर या तुअर दाल का उत्पादन तैंतीस दशमलव तीन नौ लाख मीट्रिक टन है। हालांकि इसकी राष्ट्रीय खपत लगभग 44 से 45 लाख टन सालाना बताई गई है। ऐसे में करीब 10 लाख मीट्रिक टन तुअर दाल के घाटे को आयात से पूरा किया जाता है। आयात पर हमारी निर्भरता जितनी अधिक होगी, दाम बढ़ने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। बेशक भारत दुनिया का सबसे बड़ा दलहन उत्पादक है, लेकिन यह भी सच है, यहाँ दलहन फसलों का जितना उत्पादन होता है, उससे मांग पूरी नहीं होती। भारत दुनिया का लगभग 25 फीसदी दलहन पैदा करता है, लेकिन ज्यादा आबादी की वजह से खपत 28 फीसदी करता है। इसलिए दालों का आयात करना पड़ रहा है। पूर्व में किसानों को दाम न मिलने और अन्य समस्याओं के कारण दलहन फसलों की खेती उतनी नहीं बढ़ी जितनी जरूरत थी। इसका नतीजा यह है कि भारत में खाद्य तेलों के बाद खाने पीने वाली चीज़ों के आयात में दालों पर काफ़ी पैसा खर्च किया जा रहा है। सरकार बड़ी मात्रा में अरहर, उड़द, मसूर और पीली मटर का आयात कर रही है, वरना इसके दाम और बढ़ जाएंगे। केंद्र सरकार के सूत्रों का कहना है कि भारत का दाल आयात 2023 से 24 के दौरान लगभग सत्तानवे फीसदी बढ़कर इकतीस हजार इकहत्तर करोड़ रुपए तक पहुंच गया है, जो कि एक साल पहले की अवधि में 15,780 करोड़ रुपए के आसपास था। दालों का आयात एक साल पहले के 24.5 लाख टन के मुकाबले 2023 से 24 के दौरान 45 लाख टन से अधिक हो गया है। हालांकि आधिकारिक आंकड़े आने अभी बाकी हैं, लेकिन इतना तय है कि दलहन के मामले में हमारी विदेशी निर्भरता बहुत तेजी से बढ़ रही है। Bureau report, Market Times TV.